नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, NEET UG exam, NEET UG exam की तारीख बदलने की मांग पर बोले एजुकेशन मिनिस्टर के आधिकारिक। परीक्षा 12 सितंबर 2021 को होने वाली है, जिसमें रिकॉर्ड सिक्स सोलह पॉइंट वन लाख स्टूडेंट ने अलग अलग मेडिकल साइंस से संबंधित कोर्सेज में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन कराया। आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, जिससे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाए। NEET एग्जाम राष्ट्रीय पात्रता सह प्रवेश परीक्षा या NEET यूजी की तारीखों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। हालांकि सीबीएसई द्वारा आयोजित परीक्षाओं सहित बैक टू बैक परीक्षाओं के कारण उम्मीदवार इसके पुनर्निर्धारण की मांग कर रहे हैं। टाइम्स ऑफ इंडिया के मुताबिक शिक्षा मंत्रालय ने अधिकारियों के अनुसार NEET यूजी की तारीखों में अब किसी भी बदलाव से लॉजिस्टिक मुद्दों के कारण परीक्षा में कम से कम 60 से 70 दिनों की देरी होगी और अन्य अनिश्चितताओं के कारण अनिश्चितकालीन देरी भी हो सकती है। परीक्षा 12 सितंबर 2021 को होने वाली है, जिसमें रिकॉर्ड 16.1 लाख उम्मीदवारों ने अलग अलग मेडिकल साइंस से संबंधित कोर्सेज में प्रवेश के लिए रजिस्ट्रेशन कराया है। उम्मीदवारों का एक वर्ग परीक्षा स्थगित करने की मांग कर रहा है, क्योंकि विभिन्न परीक्षाओं के बीच कोई अंतर नहीं है। जहां 3, 6 और 7 सितंबर को आंध्र प्रदेश के इंजीनियरिंग, कृषि और मेडिकल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट निर्धारित किया गया है, वहीं सीबीएसई ने अपनी रासायनिक विज्ञान की परीक्षा तारीख 6 सितंबर निर्धारित की है। इसके अलावा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की ऑल इंडिया प्रवेश परीक्षा की तारीख 7 से 9 सितंबर, जबकि 9 सितंबर सीबीएसई की भौतिक परीक्षा भी तारीख है। एमपी बोर्ड के लिए 11 और 13 सितंबर को फिजिक्स और बायोलॉजी की परीक्षा है। 13 सितंबर को सीबीएसई की गणित की परीक्षा है और 14 सितंबर को कॉम्बैट का टेस्ट है। तो दोस्तों, इसके अलावा कुन अन, कुछ अन्य परीक्षाओं के विपरीत हालांकि एनटीए यूजी के साथ तारीखों का कोई टकराव नहीं है। हालांकि उम्मीदवार delay NEET UG hashtag hashtag postponed NEET tweet कर रहे हैं, यह कहते हुए कि नई तारीख की मांग कर रहे हैं कि नए परीक्षा पैटर्न में बदलाव के कारण उन्हें परीक्षा की तैयारी के लिए अधिक समय की आवश्यकता है। इसके अलावा दोस्तों, और मैं आप, आपको आगे बताता हूं। अधिकारी ने कहा कि NEET यूजी का हाई स्टैक वाली परीक्षा है और इसमें बड़े पैमाने पर लॉजिस्टिक्स शामिल हैं। सिक्योरिटी एक अलग मुद्दा है। इसके अलावा एक यह एक दिवसीय परीक्षा है और इसलिए उम्मीदवारों की संख्या को देखते हुए एनटीए को तैयारी के लिए करीब 90 दिन लगते हैं। पहले की तारीख को सितंबर में स्थानांतरित कर दिया गया और इसकी घोषणा पहले ही कर दी गई थी। तारीख में किसी और बदलाव का मतलब है तैयारी के लिए कम से कम 60 दिनों का टाइम लगेगा। इसके अलावा अभूतपूर्व स्थिति को देखते हुए परीक्षा आयोजित करने का सबसे अच्छा समय और प्रवेश परीक्षा को बिना किसी देर के आयोजित किया जा सकता है। तो दोस्तों, लास्ट में यही उम्मीद निकल के आ रही है कि आपकी परीक्षा को किसी भी तरीके से पोस्टपोन्ड नहीं किया जाएगा। तो आप अपना समय वेस्ट ना करें और अपनी पढ़ाई पे पूरी तरीके से कंसंट्रेशन रखें। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।